Hello viewers, welcome to my Fusion Masala Mix YouTube channel. Please like, comment and subscribe. Hello viewers, आज हम बना रहे हैं एक इंस्टेंट रेसिपी। तो यहाँ मैं ले रही हूँ एक चम्मच ये पाउडर, जिसमें मैं ऐड करूँगी दो तीन चम्मच के करीब में पानी, और ये रेडी हो गया आपकी इंस्टेंट धनिया पुदीने की चटपटी सी चटनी। और आप देख रहे हैं इसका कलर भी कितना अच्छा है, बिल्कुल ग्रीन, और ये ऐसे ही रहेगा बिकॉज़ हमने इसे जिस तरीके से बनाया है आप बनाएंगे तो परफेक्ट आपकी ये रेसिपी रेडी होगी। ये वो इंग्रेडिएंट्स हैं जो चटनी बनाने में यूज़ होंगे। ये चटनी आप बनाकर आराम से स्टोर कर लें और जब आपको ज़रूरत है फ़ौरन कुछ SECONDS में रेडी करके सर्व कर दें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है एक गड्डी धनिया पत्ती, जिसे अच्छे से साफ़ कर लिया है। साथ ही मैंने लिया है पुदीना, तो रेशियो मैंने हाफ रखा है पुदीने का, और पुदीने की जो ऊपर की डंडियाँ हैं वो मैंने रखी हैं सिर्फ, और लिया है साथ में चार जवे लहसुन के और पाँच हरी मिर्चें। और यहाँ पर मैंने लिया है नमक, और ये है लेमन सॉल्ट, जिसे आप टाटरी या सिट्रिक एसिड भी बोलते हैं। तो अगर आपके पास ये नहीं है तो आप नॉर्मल लेमन भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो एंड में जब आप बनाएंगे तब। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर धनिया और पुदीना को वॉश करूँगी। तो हम इसे रनिंग वाटर में अच्छे से धो लेंगे ताकि इसकी, इसमें जो भी कोई भी डर्ट है वो अच्छे से निकल जाए और क्लीन हो जाए ये। और इस तरीके के बर्तन में हम इसे रख के धो के रख देंगे, जिससे कि जो भी एक्सेस वाटर है वो ड्रेन हो जाए। तो हमने यहाँ धनिया धो लिया है। अब हम पुदीने को भी इसी तरीके से अच्छे से वॉश कर लेंगे। ध्यान रखिए जब भी आप कोई भी लीफी चीज़ का यूज़ करें तो उसे अच्छे से क्लीन करें आप। तो ये देखिए धनिया और पुदीने दोनों को हमने जो है रनिंग वाटर में अच्छे से धो के इस तरीके से छन्नी में रख दिया है, जिससे कि इसका एक्सेस वाटर जो है वो पूरा अच्छे से ड्रेन हो गया है। और अब हमें इसे कट करना है। तो अब हम इसे बारीक बारीक जो है चॉप कर लेंगे। यहाँ पर सबसे पहले मैं धनिया चॉप कर रही हूँ। कोशिश करें कि इसे अच्छा बारीक काटें, जिससे कि ड्राई होने में आसानी होगी। और ये देखिए धनिया हो गया। अब हम इसी तरीके से पुदीने को भी बारीक बारीक जो है हम चॉप कर लेंगे। अक्सर ऐसा होता है कि इजीली धनिया और पुदीना जो है नहीं घर पे रहता है या अवेलेबल नहीं रहता है, आप बल्क में ले आते हो तो उस टाइम पे इस तरह की रेसिपी बना के आप रख सकते हो। यहाँ पर मैं ले रही हूँ चार कलियाँ लहसुन की और हरी मिर्च, इन्हें भी मैं बारीक बारीक चॉप कर लूँगी। इसका स्पाइसीनेस जो है आप अपने अकॉर्डिंग बिल्कुल अपने कंफर्ट के हिसाब से इसे एडजस्ट कर सकते हैं। और अगर आपको लहसुन स्किप करना है तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन लहसुन से इसका टेस्ट जो है वो बहुत अच्छा इन्हांस होता है। तो यहाँ पर मैंने हरी मिर्च और लहसुन दोनों को इस तरीके से चॉप कर लिया है।
और उसके बाद अब हमें इन्हें सुखाना है। तो ये तकरीबन हमें एक दिन लगता है इसको ड्राई करने में, एक से डेढ़ दिन लग जाता है। तो हमें इसे धूप में नहीं सुखाना है, इसे हमें हवा में ही जो नॉर्मल रूम टेम्परेचर है ये उसी में सूखेगा, उसी में ड्राई होगा। फ़ैन के नीचे आप रख दें। तो इस तरीके से मैंने एक क्लीन किचन टाल लिया है जिसमें धनिया और पुदीना दोनों को इस तरीके से फैला दिया है। फैलाने के बाद मैं इस बात को अश्योर कर लूँगी कि ये अच्छे से पूरी तरीके से इवनली स्प्रेड हुआ है, जिससे कि बीच में कहीं पर ये ऐसा ना हो कि वहाँ पर ये मॉइस्चर है उसका और वो सही से सूखे नहीं। और दूसरी तरफ मैं जो है प्लेट में लहसुन और हरी मिर्च दोनों को इस तरीके से साथ में ड्राई होने के लिए रख दूँगी। तकरीबन ये दूसरे दिन की है ये वीडियो, तो दूसरे दिन जो है देखिए आप ड्राई हो गया है, धनिया भी और ये पुदीना भी, अच्छी इसकी एक आवाज़ हो गई है। और ये देखिए लहसुन भी बिल्कुल अच्छे से जो है ड्राई हो गया है और उसी तरीके से हरी मिर्चें भी एकदम सूख गई हैं हमारी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। अब हम क्या करें करेंगे कि एक जार लेंगे, छोटा मिक्सर जार, उसमें हम जो है ये अपनी जितनी भी ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं इन सभी को डाल देंगे। तो मैंने धनिया पुदीना डाल दिया है, साथ में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ लहसुन और हरी मिर्चें। और उसके बाद जो है हम इसे इसमें दो चीज़ें ऐड करेंगे, अपना सॉल्ट और ये जो हमने लेमन सॉल्ट लिया है ये भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और उसके बाद हमने इस तरीके से इसका एक पाउडर बना लिया है। और बस वो जो प्रोसीजर है एकदम बिल्कुल इंस्टेंट वाला वो हम फॉलो करेंगे। एक से डेढ़ चम्मच लिया है और साथ में हमने अकॉर्डिंगली जितना हमको जिस, जिस कंसिस्टेंसी की खानी है उतना हम पानी ऐड कर देंगे। तो ये देखिए कितना आसान है ये बनाना। अगर आप मार्केट से ज़्यादा धनिया पुदीना लेकर आ गए हैं तो आप इस तरीके से इसे बना के स्टोर कर सकते हैं। कहीं आप ट्रैवल करें, कहीं जा रहे हैं जहां आपको लगता है कि इस तरह की कोई इंस्टेंट चीज़ होनी चाहिए, तो बिल्कुल आप आसानी से इसे बनाएं। और इस तरह की जो छोटी-छोटी रेसिपीज़ होती हैं ये अक्सर हमें डेली रूटीन में जब हमें बहुत ज़्यादा काम होता है तो ये हमें काम आ जाती हैं। तो आप बनाएं इस मज़ेदार सी रेसिपी को और अपने व्यूज़ और कमेंट्स मेरे साथ ज़रूर शेयर करें।
अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो please click the like button and subscribe my channel. Don't forget to press the bell icon जिससे कि आपको मेरी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। जल्द मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।